Insolvency resolution process and liquidation, जहां हमने सबसे पहले कुछ डेफिनेशन देखे थे, लेकिन हमने डिस्कस किया था कि आखिर ये कॉन्सेप्ट आया क्यों। बहुत सारे ऐसे जो है वो हमारे फाइनेंशियल और हमारे जो है वो ऑपरेशनल डेटर्स हैं जिनके पैसे नहीं मिले हैं, वो सब कॉर्पोरेट जो है क्रेडिटर्स, बेसिकली फाइनेंशियल क्रेडिटर्स और ऑपरेशनल क्रेडिटर्स हैं जिनके पैसे किनके पास पड़े हुए हैं, कॉर्पोरेट डेटर के पास। कहा गया कि क्यों ना उन पैसे को इस तरीके से रिकवर किया जाए कि कंपनी खत्म भी ना हो और साथ ही साथ जो है वो उनके प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाए। कहा गया कि अगर ये नहीं हो पाया तो, कहा अगर नहीं हो पाएगा तो अंत में हम कंपनी को क्या कर देंगे, लिक्विडेट कर देंगे। इसके लिए जो है वो खास तरह के जो है वो पर्सन को अपॉइंट किया गया जिसको हम कहते हैं रिजोल्यूशन प्रोफेशनल। तो हम लोगों ने पहले इसमें जो है वो कुछ डेफिनेशंस देखे थे और इस डेफिनेशन के बाद हमने जो है वो प्रोसेस पढ़ना शुरू किया था कि रेजोल्यूशन प्रोसेस है क्या, जिसमें हमने देखा था कि किस तरीके से एप्लीकेशन दिया जाता है, एप्लीकेशन के बाद जो है वो हमारे रिजोल्यूशन प्रोफेशनल्स जो है वो हमारे अपॉइंट होते हैं और उनके जो है वो अपॉइंट होने के बाद जो है वो सारे के सारे क्रेडिटर्स को जमा करते हैं और कहते हैं कि बताइए किनके कितने कितने पैसे बकाया बचे हुए हैं, और उन लोगों के सहमति से या तो जो है वही बने रह जाते हैं रिजोल्यूशन प्रोफेशनल या नए रिजोल्यूशन प्रोफेशनल्स क्या होते हैं, अपॉइंट होते हैं। सारे प्रोसेस को खत्म करना रहता है, लेकिन कितने दिनों के भीतर यहाँ टाइम दिया गया है, 180 डेज। अगर जो है वो उससे ज्यादा समय हो रहा है तो किससे परमिशन लेंगे, हमें फिर से परमिशन लेना रहेगा, और कितने परसेंट रिजोल्यूशन से, और इस परमिशन के बाद भी हम मैक्सिमम कितने देर तक जा सकते हैं, 90 डेज तक जा सकते हैं। हमने मोराटोरियम का कंसेप्ट पढ़ा था, बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट था कि चूंकि आपका जो है वो company corporate insolvency resolution process के दौरान है तो इसमें आपको थोड़ी इम्यूनिटी दी गई है ताकि जब रिजोल्यूशन प्रोफेशनल काम करे तो उन्हें काम करने में हेल्प मिले। कोई भी केसेस, कोई भी पेंडिंग, कोई भी ट्रांजैक्शंस, किसी भी तरह का जो है वो राइट्स या लायबिलिटी क्रिएट होना या डिस्चार्ज करना, ये सिर्फ और सिर्फ किसके बेसिकली सहमति से होगा, रिजोल्यूशन प्रोफेशनल, जो कि किससे लगातार परमिशन लेगा, जो परमिशन जो लेता है वो आपके एजुडिकेटिंग अथॉरिटी से, तो बिना उनके जो है वो किसी तरह के चीजों को जो है वो शामिल नहीं किया जाएगा। चलिए यहां तक का सफर तय कर लिया पिछले एपिसोड में, अब बढ़ते हैं आगे। कहा गया कि ये Liquidation क्या है, ध्यान से सुनिएगा, ये बेसिकली किस तरह का चीज है। कह रहे हैं कि Liquidation का मतलब होता है कि जब हमारा कोई भी जो है वो हथियार नहीं चला, कंपनी डॉर्मेंट हुई, स्ट्राइक ऑफ नौबत आ गया, रिजोल्यूशन प्रोफेशनल्स भी आए, सब कुछ कर लिया, फिर भी कंपनी की स्थिति ऐसी कि उसे ठीक कराना पॉसिबल नहीं है। उनके ऊपर बड़े सारे बकाए हैं, बड़े सारे ड्यूज हैं। कहा कि अगर ऐसा है तो इस केस में क्या करते हैं, ये एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें हम सारे एसेट्स को एसरटेन करते हैं और अपने लायबिलिटी को मिट करते हैं। जो भी हमारे क्रेडिटर्स हैं, जिनके भी पैसे, उन पैसे को हम क्या करते हैं, चुकता करते हैं। एजुडिकेटिंग अथॉरिटी ऑर्डर देती है किस चीज का, Liquidation का। कहा इन हालातों में अगर आपने इनमें से कोई गुल खिलाए हैं या अगर आपकी स्थिति यहां पे पहुंच गई है तो वो ऑर्डर देते हैं किस चीज का, Liquidation का। एकदम ध्यान से समझिएगा, तभी आप इसको जो है वो रिजोल्यूशन प्रोसेस से जो है वो कॉरिलेट कर पाइएगा। When before the expiry of insolvency resolution process, यानी कि अभी Insolvency Resolution Process खत्म नहीं हुआ है, कह रहे हैं मैक्सिमम पीरियड जो है permitted for completion of does not receive a resolution plan. कोई रिजोल्यूशन प्लान ही नहीं आ रहा है, किनकी तरफ से, ना कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स की तरफ से। तो ऐसे केस में क्या करेंगे, अब उपाय क्या बचा, अरे भाई रिजोल्यूशन प्लान आएगा तभी तो रिजोल्यूशन प्रोसेस आगे बढ़ेगा। इसका मतलब है कि जब आप रिजोल्यूशन प्लान नहीं ला सकते हैं, it means कि आप जो है वो चीजों को आगे बढ़ाने में कैपेबल। तो अब हम क्या करें, अगला स्टेप, कंपनी को क्या कर दें, लिक्विडेट कर दें, या एनसीएलटी ने क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। क्या पॉसिबल है कि हमारा रिजोल्यूशन प्रोसेस रिजेक्ट हो जाए? क्यों नहीं हो सकता? हमने तीन कंडीशन देखे, उन तीनों में से किसी कंडीशन में हो सकता है। अगर रिजोल्यूशन प्रोसेस हमारा रिजेक्ट हो गया तो अगला काम क्या होगा, एनसीएलटी क्या ऑर्डर देगी? कह रहे कि भैया कलेश बना हुआ है वहां पे, आपस में झगड़ा है, कोई प्लान तक नहीं आ रहा है, तो खत्म करो। कह रहे हैं कि उनके जो है वो किसी भी तरीके से जो है वो बातें जो है वो समझ में आने लायक नहीं है, जो बात कह रहे हैं वो किसी तरह से जस्टिफाइड नहीं है, तो भी क्या कर दो, उन्हें लिक्विडेट कर दो। कह रहे हैं कि resolution professional at any time, कब, during corporate insolvency resolution process, but before confirmation of resolution plan, adjudicating authority को कहता है कि जो कमिटी ऑफ क्रेडिटर हैं वो खुद चाहते हैं कि इसे क्या कर दिया जाए, लिक्विडेट कर दिया जाए। पॉसिबल? कुछ भी याद नहीं रखना पड़ेगा इतने बड़े से पेज में से, अगर आप थोड़े से अलर्ट रहते हैं तो। पहला चीज, आपका रिजोल्यूशन प्रोसेस रिजेक्ट, आपका प्लान जो है वो अप्रूव नहीं हुआ, आप कोई प्लान ही नहीं बना पाए। प्लान तो बना लेकिन बीच रास्ते में ही जाकर के वो डगमगाने लगा और खुद से जो है कमिटी ऑफ क्रेडिटर कहता है कि नहीं हो पाएगा ये प्लान, हमें क्या कर दो, लिक्विडेट कर दो। Where the resolution plan approved by adjudicating authority is contravened by concerned corporate debtor. NCLT ने ओके कर दिया, सबने ओके कर दिया, लेकिन जो कॉर्पोरेट डेटर है उस प्लान के अकॉर्डिंग चला ही नहीं और उसको फिर से क्या कर दिया, कॉन्ट्रावेन कर दिया। पॉसिबल? क्योंकि जैसे ही आपका प्लान बन गया उसका मतलब क्या हो गया, अब वो प्लान एग्जीक्यूट होगा। अब उसको जब एग्जीक्यूट करने की बारी आई उस दौरान उन्होंने उसके अकॉर्डिंग चीजों को नहीं किया, बल्कि क्या किया, कॉन्ट्रावेन किया। अगर कॉन्ट्रावेन किया तो हम आपको क्या करेंगे, तब लिक्विडेट करेंगे। The order for liquidation under this section shall be deemed to be notice of discharge to the officer. कह रहे हैं कि अगर एक बार Liquidation का ऑर्डर दे दिया गया, इसका मतलब जितने भी ऑफिसर्स वगैरह हैं ऑटोमेटिकली सबकी सेवा क्या हो गई, समाप्त हो गई, चाहे वो एमडी हो चाहे कोई भी हो। एक्सेप्ट अगर हमें लगता है कि Liquidation के प्रोसेस के दौरान अभी बिजनेस थोड़ा चलता रहेगा तो एम्प्लॉय को हम रख सकते हैं। Liquidation एक दिन में होने वाला चीज तो है नहीं, ये भी तो हो सकता है कि वर्क इन प्रोग्रेस कुछ होगा। अगर आप अभी सब कुछ बंद कर दीजिएगा तो उसमें जो आपके जो है वो रॉ मटेरियल पड़े हुए हैं उससे जो फिनिश गुड्स बन के आएगा वो जब बिकेगा तो उससे भी तो कुछ पैसे आएंगे, उससे भी तो आप क्रेडिटर्स का पैसा क्या कर पाएंगे, चुकता कर पाएंगे। Liquidation इसीलिए तो होता है कि एसेट को एसरटेन कीजिए, लायबिलिटी को मिट कीजिए, जो बच गया वो शेयर होल्डर्स को दीजिए, टाटा गुड बाय, कंपनी खत्म। कह रहे हैं कि अगर हमें जरूरत रहा तो हम कुछ दिन तक क्या करते रहेंगे, कंपनी को चलाते रहेंगे। एक दिन में Liquidation नहीं होता है, छह छह महीने साल साल भर प्रोसेस चलता रहता है। तो कहा कि मैनेजमेंट वगैरह तो गया, लेकिन अगर हम चाहें तो एम्प्लॉय और वर्कर को क्या कर सकते हैं, कैरी कर सकते हैं, तब जब कंपनी को हमें क्या करना है, चलाते हुए में लिक्विडेट करना है। क्लियर है ये बात? अब प्रोसेस देखेंगे। वॉलंटरी Liquidation का क्या मतलब है? जब कंपनी खुद मुंह उठा करके बोले हम अब नहीं बच पाएंगे, मार दो। इसका मतलब जब उन्हें खुद लग रहा है कि उनसे जो है वो कंपनी चल पाना पॉसिबल नहीं है। A corporate person who has not committed any default, लेकिन याद रखिए इसलिए नहीं कि आपके ऊपर बहुत बकाया है तो सोचते हैं कि पुराने पाप धुल जाएंगे। कहा नहीं नहीं नहीं, आप कंपनी अब नहीं चलाना चाहते हैं, सर्कमस्टांसेस सही नहीं है, हम करेंगे इस पे विचार, लेकिन सबसे जरूरी बात आपने डिफॉल्ट ना किया हो और आपका वाइंडिंग अप करने के पीछे मकसद ये ना हो कि पुराने डिफॉल्ट हमारे जो है, कंपनी बंद हो जाएगी तो कौन डिफॉल्ट ढूंढेगा। कहा ये मकसद नहीं होना चाहिए। क्या कंपनी कोई अपने मन से बंद नहीं कर सकता? अरे भाई, जब कंपनी मैंने अपने मर्जी से शुरू किया, मैं प्रमोटर था, अब मुझे ये बिजनेस नहीं करना है तो मैं एट रैंडम बंद थोड़ा ना कर रहा हूं। पहले मैं किन के पास जा रहा हूं, अथॉरिटी के पास जा रहा हूं। वो हालात को देखेंगे कि इससे जुड़े हुए कौन कौन से लोग हैं, कौन कौन से इंप्लॉय हैं, किनका किनका रोजी रोटी चल रहा है, इसमें रामदीन हरिया राम खिलावन जितने भी बातें वो देखेंगे। तो कहा कि लेकिन आप रिक्वेस्ट फाइल कर सकते हैं, क्या करने के लिए, कि हमें क्या कर दो, लिक्विडेट कर दो वॉलंटरली। अब इसमें देखिए क्या लिखा हुआ है अंडर, वो देख लीजिए, Insolvency एंड बैंक्रप्सी कोड। यहीं पे पहले वर्ड हुआ करता था वाइंडिंग अप। क्या वर्ड हुआ करता था? अब उन्होंने कहा कि ये प्रक्रिया Company Laws में नहीं होगी, Company Laws से हटा करके उसको किसमें डाल दिया गया? इन अब ये बात ध्यान से सुन लीजिएगा, मैं दोबारा नहीं बताऊंगा क्योंकि अगर आपका माइंड उतना लोड नहीं ले सकता है तो फिर रट्टा मारिएगा। मैंने आपको कहा कि वाइंडिंग अप जैसा चीज हटा दिया गया है, इसका मतलब वाइंडिंग अप नहीं हटा है, उसका नाम बदला है। और वो किस नाम से अब जाना जाता है? Liquidation. क्योंकि आपका Insolvency प्रोसेस तो अलग है, वहां तक तो हम आएंगे, उसके बाद कंपनी को मारने के लिए वाइंडिंग अप बोलते थे, उसकी जगह अब कौन सा वर्ड यूज करते हैं? ये वाइंडिंग अप के लिए पहले प्रोविजन Company Laws में दिया हुआ था, वो कह रहे हैं कि वहां नहीं, Company Laws में नहीं, उसको कहां पे आकर के करोगे अब? Insolvency एंड बैंक्रप्सी कोड के जरिए करेंगे। इसका मतलब प्रोसेस इन्होंने यहां पे बता दिया है। क्यों? क्योंकि वाइंडिंग अप जब होता था तो कोर्ट के सुपरविजन में होता था और कंपनी मामले में से कोर्ट को हटा दिया गया है, तो इसीलिए उसको वहां से हटाना पड़ा कि अब मामले को कौन देख रहे हैं? एनसीएलटी देख रहे हैं। तो कह रहे हैं क्या प्रोसेस होगा? तो पहला process, submission of declaration to ROC. क्या डिक्लेयर कीजिएगा? कि company will be able to pay its dues and is not liquidated to defraud any. पहले तो अंडरटेकिंग दीजिए कि देखिए भाई, हम कोई धोखा देने के लिए नहीं कर रहे हैं, अब हम ये बिजनेस नहीं करना चाहते हैं, और हाँ मेरे ऊपर जो भी बकाया है किसी का वो देने के लिए मैं बिल्कुल कैपेबल हूं, आप ऑर्डर दीजिए, हम कंपनी को लिक्विडेट करेंगे, जिसका जो पैसा है क्या करेंगे, चुकता कर देंगे, किसी का एक पैसा नहीं बचेगा। कहा ठीक है, पहले तो डिक्लेरेशन दीजिए ना, आप कितने बड़े चौधरी है वो तो आगे देखा जाएगा। तो आपने किसको डिक्लेरेशन दिया? आरओसी को भी दीजिए। स्पेशल रिजोल्यूशन पास कीजिए। ऐसे नहीं आप कर सकते, आप किससे पूछेंगे? शेयर होल्डर जो कंपनी के मालिक हैं वो खुद चाहते हैं बंद करना, तो आप कैसे रोक सकते हैं? Passing of a special resolution क्या करने के लिए? For approving proposal of voluntary liquidation. और अपॉइंट कीजिए किसको? ये लिक्विडेटर भी यहां आपके जो है वो यही होते हैं, Insolvency प्रोफेशनल्स ही होते हैं। उसी को यहां पे क्या स्टेटस मिल गया? और जब वो रिजोल्यूशन प्रोसेस में होते हैं तो रिजोल्यूशन कर रहे होते हैं, तो सेम पर्सन रिजोल्यूशन जो आपके प्रोफेशनल्स हैं उन्हीं को जो है वो यहां क्या अपॉइंट किया जाता है? लिक्विडेटर। कितने दिनों के भीतर? फोर वीक ऑफ डिक्लेरेशन। ठीक है। If a corporate person owes debt, ऐसा भी तो हो सकता है कि आपके ऊपर कोई कर्ज ना हो, हाँ या ना, तो सिर्फ डिक्लेरेशन दे दीजिए। लेकिन अगर आपके ऊपर कर्ज है तो सिर्फ शेयर होल्डर्स के जो है वो अप्रूवल से, एसआर पास करने से नहीं होगा, तो क्रेडिटर्स वो भी कितने से वो देख लीजिए, 2/3 मेजॉरिटी। और यहां पे क्या है, स्पेशल रिजोल्यूशन का मतलब कितना होता है, 75% शेयर होल्डर्स का हाँ, और ये हो गया आपका 66.66%। यानी क्रेडिटर्स है तो क्रेडिटर्स से भी हाँ कराओ, और क्रेडिटर्स नहीं है तो सिर्फ किससे, लेकिन डिक्लेरेशन दे दीजिए कि मेरा इरादा फ्रॉड करने का नहीं है, ठीक है। पब्लिक अनाउंसमेंट दीजिए, क्या करने के लिए, जनता को इनवाइट करने के लिए। ऑल स्टेक होल्डर जो भी है, कंपनी के रॉ मटेरियल सप्लायर हो, डिस्ट्रीब्यूटर हो, उनका भी तो इंटरेस्ट हो सकता है। अब आप मुझे एक चीज बताइए, कंपनी के डिस्ट्रीब्यूटर वगैरह का क्या इंटरेस्ट हो सकता है? हाँ, कंपनी के डिस्ट्रीब्यूटर वगैरह का जो है वो ये इंटरेस्ट हो सकता है कि उन्होंने अभी तुरंत ही जो है वो फ्रेंचाइजी ली, आप अपने कंपनी को बंद कर रहे हैं, उनसे आपने पूरे एक साल का जो है वो फ्रेंचाइज फी लिया है। पॉसिबल? आप जो है कार बनाने वाली कंपनी थे, आपने कार के लिए उनको क्या दिया, फ्रेंचाइजी दिया, उन्होंने करोड़ों रुपए एक साल के लिए दिया और एक ही महीने बाद आप बंद कर दें, क्या उनका इंटरेस्ट यहाँ हो सकता है या नहीं हो सकता है? कह नहीं तो जो भी है, कुछ ऐसे भी इंटरेस्ट होंगे जो हमने अभी तक प्रेडिक्ट भी नहीं किया है, हमारे विजन में भी नहीं आया है, का कोई बात नहीं है। इसीलिए तो हमने बोला all stake holder, stake holder and share holder is different thing. Share holder stake holder का ही पार्ट होता है, लेकिन लेकिन अगर कोई रॉ मटेरियल सप्लायर है, he is not share holder, he is what? जो भी कंपनी से जुड़े हुए लोग हैं, जिनका भी कंपनी से किसी तरह का इंटरेस्ट है, वो क्या कहलाते हैं? स्टेक होल्डर कहलाते हैं। Within how many days? 5 days of such approval, यानी कि एसआर के कितने दिनों के भीतर आप पब्लिश कीजिए, एसआर पास हो गया, उसके 5 दिन के भीतर लोगों को बताइए कि आओ आओ, जिनको जो भी ऑब्जेक्शन फाइल करना है क्या करो, ऑब्जेक्शन फाइल करो। और साथ ही साथ किस पे दीजिए, और कंपनी के किस पे, क्यों ऐसा करते हैं? अब तो इसमें मैं आदत सी पड़ गई है, ज्यादा से ज्यादा जगहों पे बताना है ताकि मैक्सिमम लोगों को क्या हो सके, पता चल सके। किसी को जो है वो खुद से नहीं पता चले तो शायद वेबसाइट जा रहा हो इसीलिए नहीं, कुछ तो न्यूज़पेपर से कहेगा सर तब भी नहीं पता चला, तो थोड़ा सा जहर दे देंगे, मर जाएगा, जीवन खत्म कर लेगा। अब इतने तरीके से भी नहीं पता चलेगा तो आप कंपनी के स्टेक होल्डर कैसे हुए, अब कैसे बताएं? कहा गया स्टेक होल्डर है तो इसका मतलब कंपनी से रिलेटेड चीजों के लिए कंसर्न तो रखेंगे। आप कहिएगा इंस्टीट्यूट के साइट पे तो दिया हुआ था लेकिन हमने वो डेट नहीं पढ़ा, तो हमें फिर से मौका मिलना चाहिए। आप मुझे बताइए क्या दोबारा मौका देगी इंस्टीट्यूट? फॉर्म भरने का डेट निकला इंस्टीट्यूट के ऑफिशियल वेबसाइट पे कि इतने तारीख लास्ट डेट है, आप कहते वो मैं इंस्टीट्यूट के वेबसाइट पे जाती ही नहीं, क्यों जाऊं, मुझे दूसरे वेबसाइट पे नहीं जाना जो मैं फालतू में टाइम वहां वेस्ट करूं, इससे अच्छा यूट्यूब पे ना जाऊं। तो जाइए, फिर जो है वो अगले बार फिर आप आकर के देंगे। क्या इतने सफिशियंट जो है वो अरेंजमेंट नहीं है लोगों को बताने के लिए? आइए, इंटीमेशन टू आरओसी एंड यहां बोर्ड का मतलब क्या है, Insolvency and Bankruptcy Board of India about the approval within how many days? किस चीज के बारे में हुजूर? एसआर हमारा क्या हो गया, पास हो गया है, और हमारा क्रेडिटर्स का भी जो रिजोल्यूशन क्या हो गया, सबने सहमति क्या कर दी, दे दी है। Preparation of preliminary report about what? Capital structure, estimation of assets, liability, proposed plan and submission of the same within how many days of such approval. मुझे एक चीज बताइए, अब तैयार तो कीजिए, क्या क्या तैयार कीजिए? लिक्विडेट होना है, कंपनी खत्म हो रही है, एसेट कितने हैं, प्लांट इतने रुपये का, कार इतने रुपए का, कंपनी का ट्रक इतने रुपए का, कंपनी का जो है वो सोफा जो कंपनी में उतने, एक एक चीज कंपनी के नाम से है वो, और दूसरी तरफ कंपनी के जो क्या है लायबिलिटी। ये लिस्ट कितने दिन के भीतर तैयार कर लीजिए, कब से? जब से आपको शेयर होल्डर्स का क्या मिल गया है, अप्रूवल मिल गया है, उसके कितने दिन के भीतर? 45। और अगर आपके कंपनी में क्रेडिटर थे तो, तो जब क्रेडिटर्स का भी मिल गया है तो दोनों के मिलने के कितने दिनों के भीतर? 45 डेज में। 30 दिन के भीतर वेरिफिकेशन कर लीजिए, किस चीज का? क्लेम का। क्लेम लोगों ने भेजा होगा ना, आपने क्लेम के लिए डेट दिया होगा कि भाई जिसके जिसके जो क्लेम है क्या करो हमें बता दो, लेकिन लोगों ने क्लेम किया इसका मतलब ये नहीं है कि आप अगले जन्म में उसे एसरटेन करेंगे। लोगों का जो क्लेम है उसको कितने दिनों के भीतर, जब से उन्होंने क्लेम दिया उसके 30 दिनों के भीतर इसको क्या करेंगे, एसरटेन कर लेंगे कि हाँ भाई आपके ये क्लेम। देखिए दो चीज होता है, एक होता है क्लेम का एसरटेन होना और एक होता है क्लेम को डिस्प्यूट में ले जाना। बड़े ध्यान से चीजों को समझिएगा। आपने कहा कि कंपनी के ऊपर 5 लाख बनते हैं, मैं कंपनी में बोला यस I admit आपके 5 लाख है, हम आपको पे करेंगे। आपने कहा कंपनी के ऊपर मेरे 5 लाख बनते हैं, मैं बोलूंगा 5 लाख कैसे बनते हैं, आपके तो सिर्फ 4,90,000 बनते हैं। अब ये डिस्प्यूट हुआ, ये एसरटेन नहीं हुआ। अब पहले ये डिस्प्यूट खत्म होना चाहिए कि एसरटेन किया जाए कि एग्जैक्टली वो कितना है। तो कह रहे हैं कि क्लेम को कितने दिन के भीतर, 30 डेज के भीतर आप वेरीफाई कर लीजिए। And preparation of list of stake holder. Stake holder का मतलब जो जो लोग जिनके जिनके पैसे हमें देने हैं, चाहे रॉ मटेरियल सप्लायर होगा चाहे कोई और होगा। Within 45 days from the last date of receipt of claim, आपने 30 दिन के भीतर उनके क्लेम को क्या किया, वेरीफाई किया, और और 15 दिन का टाइम है क्या करने के लिए, लिस्ट को तैयार करने के लिए। जिन्होंने जो क्लेम दिया कितने दिन में क्लेम को वेरीफाई किया, आपके पास और फर्दर कितना समय है क्या करने के लिए, लिस्ट बनाने के लिए। अगर मान लीजिए आपने 10 ही दिन में जो है वो क्लेम को एसरटेन कर लिया तो, तो आपके पास 35 दिन का समय है फर्दर लिस्ट बनाने के लिए, क्योंकि दोनों समय इन्होंने एक ही दिन से लिया है कि जब से क्लेम आया उसके 30 दिन के भीतर ये क्लेम को पहले एसरटेन कर लीजिए, और वहां से ही समय है 45 दिन का क्या करने के लिए, लिस्ट बनाने के लिए। इन टाइम्स को थोड़ा ध्यान रखिएगा, अलग अलग नहीं है, 30 के बाद 15 दिन नहीं है, कहां से 45 दिन है।
जिस दिन लोगों ने सबमिट किया, रिसीट किया आपने, वहां से 45 दिन के भीतर लिस्ट बनाना है। तो लिस्ट बनाने से पहले असर्टेन तो कीजिएगा, तो ऑब्वियस सी बात है पहले लिस्ट या पहले असर्टेन। हाँ जी। ओपनिंग ऑफ बैंक अकाउंट, और ये जो बैंक अकाउंट आप ओपन करते हैं इसका एक खास नाम होता है इनवॉलंटरी Liquidation. ऐसा इसीलिए कि जितने भी पैसे आएंगे सामानों को बेच करके, एकदम आसान शब्दों में चल रहा हूं, एसेट बेच करके, जो भी प्लांट है मशीनरी है बेच करके, कहा कि वो जो है वो एक डायरेक्टर के अकाउंट में एक प्लांट मशीनरी का पैसा, दूसरे डायरेक्टर के अकाउंट में दूसरे प्लांट मशीनरी का पैसा। क्या ऐसा रहेगा? कहा गया कि नहीं, हमें यहाँ अकाउंट साफ तौर पे बनाना और अंतिम में भी ऑडिट होता है कि बंटवारा सही हुआ या नहीं, तभी जाकर के कंपनी को खत्म होने के लिए सर्टिफिकेट मिलता है। यहाँ पे जीने के लिए, यानी कि जब बर्थ होता है तो भी बच्चे को दिया जाता है ना बर्थ सर्टिफिकेट, मरने के बाद भी डेथ सर्टिफिकेट चाहिए, नहीं तो बहुत सारे बेनिफिट नहीं मिलते घर वालों को। वैसे ही डेथ सर्टिफिकेट के लिए कहा गया कि आप जो है वो सब कुछ क्लियर करेंगे कि कितने पैसे आए और किनका किनका पैसा कैसे दिया है, और उसी तरीके से दिया या नहीं दिया जिस तरीके से आपको बताया गया। आगे बताऊंगा किस तरीके से पैसे का क्या करना है, बंटवारा करना है। तो अकाउंट का नाम क्या है? इनवॉलंटरी Liquidation. शेड्यूल बैंक में एक अकाउंट ओपन करते हैं। याद कीजिए हमने एक और भी बात की हुई है, खैर वो मैंने ज्यादातर सिक्योरिटी लॉ में किया है, कि जब भी कंपनी के पास पैसे आते हैं पब्लिक से, या जब भी कंपनी को अपने शेयर होल्डर्स के बीच में पैसे बांटने होते हैं, तो किस अकाउंट के जरिए ये काम होता है? एस्क्रो अकाउंट। तो वो एस्क्रो अकाउंट में क्या होता है? दो सींग होता है, एक पूंछ निकला हुआ होता है। नहीं, सेम ही बैंक में अकाउंट होता है, बस उसका नाम क्या है? वैसे इसका नाम क्या है? Involuntary Liquidation. अब क्या कीजिए, बेचिए। किस चीज को? एसेट को बेचिए और रिकवर कीजिए क्या, जो भी पैसे हैं, जिन जिन लोगों के ऊपर आपके पैसे हैं वो रिकवर कीजिए। कुछ ऐसे भी लोग होंगे जिन्होंने अपने शेयर्स पे पूरे पैसे नहीं दिए होंगे, उनसे भी पैसे अब लेंगे। जैसे दस रुपए के शेयर्स थे और उस पे लोगों ने जो है वो आठ रुपए दिए थे, आपने आठ ही मंगवाए थे, दो नहीं मंगवाए थे। क्यों कंपनी ऐसा करती, इसका जवाब मिलेगा जब मैं आपको आईपीओ पढ़ाऊंगा, उसके पहले लेक्चर में आपको इसका जवाब मिलेगा। फिलहाल बस जानिए कि कंपनी आठ रुपए मंगाई और दो रुपए नहीं मंगाई थी, तो कंपनी हर वो बंदे से कितना मंगाएगी? दो रुपए मंगाएगी। ये भी हुआ एसेट। ये सब मंगा मंगा करके कहां रखते जाए? इनवॉलंटरी Liquidation में पैसे डालते जाए। एसेट के पैसे कैसे? जो बिक रहा है ऑक्शन में, जितने में बिक रहा है बिकते जाएंगे, पैसे आते जाएंगे। Distribution of proceed from realisation, अब डिस्ट्रीब्यूट कीजिएगा, कैसे कीजिएगा बाद में, लेकिन जिन जिन लोगों को आपने असर्टेन किया था कि उनके उनके पैसे आपको क्या करने हैं, देने हैं, उनको क्या कीजिएगा, पे करना रहेगा, उनको देना रहेगा। कितने दिनों के भीतर?
सिक्स मंथ। जब आपके पास पैसे आ गए, सारे पैसे, तो उसके छह महीने के भीतर क्या कर दीजिए? पैसे दे दीजिए। फाइनल रिपोर्ट किसको दीजिएगा? आरओसी को। कौन देगा? क्योंकि अब तो लिक्विडेटर ही सब कुछ कर रहा है, वहां तो कोई मैनेजमेंट में है नहीं, यही लिक्विडेटर है। आरओसी को और किसको? बोर्ड को, और किसको? यानी कि इन दोनों को जो है फाइनल रिपोर्ट देगा कि हमने सारा बंदरबांट अच्छे से किया है। और इसका पूरा ऑडिट होता है, ऑडिट किया जाता है कि इतने आए, इतने बांटे और इतने जो है वो हमने शेयर होल्डर्स को वापस दे दिया, क्योंकि कंपनी तो शेयर होल्डर्स की है। अंत में कुछ बचा रह गया, अभी दिखाऊंगा प्रायोरिटी ऑर्डर, कुछ प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर थे तो पहले उनको दे दिया, उनसे भी बचा तो बाकियों के पास गया, गवर्नमेंट के ड्यूज है, जो भी है, कैसे बटा है, ये सब जब कर लेंगे तो हम एप्लीकेशन देंगे किस चीज का? डिजोल्यूशन। याद रखिए Liquidation या जिसको वाइंडिंग अप कह देते हैं, ये प्रोसेस है कंपनी को मारने का, लेकिन dissolution is the death of company. Company का जब तक डिजोल्यूशन हुआ नहीं हुआ तब तक कंपनी का डेथ नहीं हुआ। जब तक आपका Liquidation चल रहा है तब तक कंपनी अपने सारे के सारे चीज के साथ कंपनी ही कहलाएगी, उसका लीगल एंटिटी बना हुआ रहेगा। लेकिन the moment dissolution order has been pass, now the legal entity has been dissolve, अब जो है वो कंपनी नहीं रह गई। यानी कि अगर मान लीजिए <clears throat> रिटायर हर्ट को गुस्सा आ गया मेरे पे, इन्होंने येलो को साथ में ले लिया, कानपुर के इनके दोस्त इनको भी साथ में ले लिया और कहते चल सर का गला दबा के मार ही देते हैं। अब जिस बीच में ये गला दबा रहे होंगे, जिस बीच में मैं तड़प रहा होऊंगा, उस बीच में भी मैं Company Secretary होऊंगा, मैं सीएस भी होऊंगा, मैं चार्टर्ड भी होऊंगा, एमबीए भी होऊंगा, एक्चुअरी वाला भी डिग्री मेरे पास रहेगा, पीएचडी, सारे के सारे डिग्री के साथ में रहूंगा, तब तक मैं जिंदा हूं। जिस समय अब हुआ ये फाइनल डेथ, अब इसके बाद से I am no more Pankaj Kumar, death हो गया तो उसके बाद तो वो पर्सन ही खत्म हो जाता है। तो कह रहे हैं ये प्रोसेस है वाइंडिंग अप जिसको कहते हैं, उसी को हम क्या नाम दिए हैं? Liquidation. तो Liquidation के दौरान कंपनी के सारे राइट इंटैक्ट हैं, वो कंपनी लीगल एंटिटी है, उस दौरान जो भी कार्रवाई होगी कंपनी के नाम से होगी, लेकिन जब तक डिजोल्यूशन ऑर्डर नहीं आएगा तब तक कंपनी खत्म नहीं होगी। तो कहा गया डिजोल्यूशन ऑर्डर से पहले क्या करो, बताओ तो कि कैसे बंदर बांट किया है, सब सही तरीके से किया है। अगर उस समय भी गड़बड़ घोटाला रहा तो कंपनी को डिसॉल्व नहीं किया जाता है। सबमिशन ऑफ एनसीएलटी ऑर्डर मिल गया, डिजोल्यूशन का ऑर्डर किसने दिया? एनसीएलटी, क्योंकि अब कोर्ट नहीं है, कोर्ट की जगह क्या है? एनसीएलटी है। To the concerned ROC within how many date?
14 डेज। किस चीज का ऑर्डर है ये? जो डिजोल्यूशन था वो डिजोल्यूशन का ऑर्डर आपने कितने दिन में दे दिया? 14 डेज में आपने दे दिया, दे दिया, ठीक है। आपने जो इसको कहां जमा कर दिया है 14 डेज में? आरओसी के पास। ऑर्डर किसने दिया? ऑर्डर कहां सबमिट करेंगे? क्योंकि हमेशा आरओसी के पास आपका फाइलिंग होता है, तो आरओसी के को भी तो पता चले कि कंपनी क्या हो गई, डिसॉल्व। नहीं तो पता चला कंपनी के अगले साल इंतजार में होगी, कंपनी का फाइनेंशियल स्टेटमेंट नहीं आया, एनुअल रिटर्न नहीं आया, और वो उसे डॉर्मेंट बनाने चलेगी, ये मर चुका है और वो उसे बीमार घोषित करने जा रहे हैं, इसलिए उनको हम ये देते हैं। Dissolution of corporate debtor. Once the asset of corporate debtor are completely liquidated, the liquidator shall make an application to NCLT for dissolution of corporate debtor. The tribunal shall pass necessary option uh, order to dissolve the corporate debtor. अब पूरे तरह से कंपनी क्या हो गई, खत्म हो गई। वाटरफॉल अरेंजमेंट, वाटरफॉल अरेंजमेंट का क्या मतलब है? आपको सुन के बड़ा अच्छा लगेगा वाटरफॉल, लेकिन एक बार वाटरफॉल जब होता है तो आप देखते हैं कि पहले जो है वो पानी गिरना शुरू होगा तो ऐसे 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 करके स्टेप बना हुआ रहता है। कहीं पे वाटरफॉल वगैरह अगर बना रहता है, झरना वगैरह, तो पहले इस सीढ़ी पे, फिर थोड़े दिन बाद फिर ऐसे, फिर ऐसे। वैसे ही कह रहे हैं कि कहाँ कहाँ बटेगा ये, और कह रहे हैं कि जहां जहां बढ़ता जाएगा वहां वहां से फिर क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। तो यहाँ एक बार जरा पढ़ करके देखिए कि ये वर्ड समझ में आ रहा है क्या लिखा हुआ है, देखिए जरा खुद से, फिर बात करते हैं। देख लिया? अब आप देखिए हर जगह Insolvency एंड कौन आ जा रहा है, बैंक्रप्सी कोड आ जा रहा है। सेक्शन कौन सा, 53। और अगर आप, अब तो खैर है ही नहीं अवेलेबल, नहीं तो अगर आप Company Laws पहले देखते हैं तो Company Laws में सेक्शंस दिए हुए थे कि कैसे कैसे पैसे का क्या होगा, बंटवारा होगा। उन्होंने इस चीज को उठा करके किसके पास भेज दिया, आईबीसी के पास। तो इन्होंने बता दिया manner of distribution of what asset in case of liquidation and order of what priority. अब यहीं पे आप देखिए कि ये जो प्रायोरिटी है वो किसको किसको देने जा रहे हैं। कह रहे हैं कि इसी प्रायोरिटी ऑर्डर को हम क्या कहते हैं, वाटरफॉल।
पता है जब हम लोग ये पूछ देते हैं वाटरफॉल अरेंजमेंट, मैक्सिमम बच्चा कंफ्यूज होता है, आंसर नहीं दे पाता है, क्योंकि उसे लगता है ये कौन सा वर्ड है। सबसे पहले तो उसे पता ही ना चले ये किस सब्जेक्ट से है। वो तो भला हो इंस्टीट्यूट का कि कह देती है कि आज इस सब्जेक्ट का एग्जाम है, इसीलिए क्वेश्चन पेपर देख करके बच्चा समझ जाता है कि ये इस सब्जेक्ट का है। नहीं तो वैसे अगर आपको कभी चलते चलते में बोल दिया जाए, नहीं मैं आपकी बड़ाई कर रहा हूं, with all due respect, compliment है ये। अब कह रहे हैं कि ये जो है ऐसे अगर कहीं चलते चलते कोई बोल दे तो लगेगा ये किस सब्जेक्ट का है, हाँ ये फाउंडेशन में हमने सुना था कुछ भी, क्योंकि हमें तो याद आ ही नहीं रहा है, तो लगेगा कि शायद वाटरफॉल कुछ था, अरेंजमेंट कुछ था। तो इसीलिए थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि वाटरफॉल अरेंजमेंट इज नथिंग। ये बेसिकली वो पैटर्न है, वो तरीका है जिस तरीके से Insolvency बैंक्रप्सी कोड सेक्शन 53 ने कहा कि आप पैसे का बंटवारा Liquidation के केस में कैसे करेंगे। एसेट से जो पैसा रिकवर हुआ और भी जगहों से जो पैसा रिकवर हुआ वो कैसे जाएगा। गवर्नमेंट के ड्यूज पहले जाएंगे, वर्कर का रामदीन, राम खिलावन, हरिया, इनके पैसे हैं, किनके पैसे पहले जाएंगे। तो इन्होंने ये प्रायोरिटी ऑर्डर दिया। तो अगर वाटरफॉल अरेंजमेंट बोलेगा तो पहले ये समझाएंगे और उसके तुरंत बाद कहाँ जाएंगे, हाँ जी। और यहाँ पे कह रहे Insolvency Resolution Process कॉस्ट। देखिए मैंने आपको बोला था परेशान नहीं होंगे, प्रोसेस में बहुत क्लियर आ जाएगा। याद है हम लोगों ने डिस्कस किया था Insolvency resolution process cost. Insolvency के दौरान हमें खर्च भी होंगे, नहीं होंगे खर्च? कमिटी ऑफ क्रेडिटर दुनिया भर के चीजों को कर रहे हैं, कह रहे हैं पहले अब सबसे पहले किसका पैसा दो, उसका पैसा दो, और किसका, शायद हो सकता है पहले Insolvency प्रोसेस चला हो और Insolvency का जो प्लान हमने बनाया था, रिजोल्यूशन प्लान, वो सक्सेसफुल ना रहा हो, तो किस में आ गए Liquidation. तो अभी तो उनका भी पैसा बचा हुआ है, और किसका पैसा है, Liquidation. पहले ये सबसे पहले दीजिए, उसके बाद अब इनकी बारी आती है। वो देखिए कैसे इक्वली, या ध्यान से देखिएगा, following date shall rank equally, यानी ये सब किस फुटिंग पे आते हैं, एक फुटिंग पे। एक फुटिंग पे आने का मतलब है कि ये पैसे सब में कैसे बटेंगे, प्रोरेटा बेसिस पे, यानी इनमें से ना कोई कम ना कोई ज्यादा। इसीलिए लिखा हुआ है शैल रैंक इक्वली, क्योंकि इसके बाद जिसका नंबर आएगा वो आगे है। तो सबसे पहले किसका पैसा गया, Insolvency प्रोफेशनल एंड Liquidation का कॉस्ट। उसके बाद इन सबको एक फुटिंग पे रखा गया, वर्कर का पैसा, लेकिन कितने महीने पुराना, 24, उससे पहले वाले नहीं, 24 मंथ प्रीसीडिंग अगर कोई भी है Liquidation के डेट से, कमेंसमेंट के डेट से पहले, वो पैसा रामदीन, हरिया, राम खिलावन, बंसी, बिरजू, ये उनका पैसा है। लेकिन अगर उनको 2 साल से नहीं मिले हैं तो वो वाले नहीं, वो बाद में दूसरे पोजीशन में जाएंगे। ध्यान से सुनिएगा, टोटल <clears throat> उनके जो है वो मान लीजिए कि 3 साल का पैसा है, कितने साल का, यानी कि 36 मंथ्स हो गए, तो 36 मंथ्स का मान लीजिए 30 लाख है, ठीक, यानी कि 12 मंथ 12 मंथ 12 मंथ 10-10 लाख रुपए। कहा गया कि ये 20 लाख तो अलग कर लो, ये 10 लाख को हटा दो, ये कब मिलेगा ये बाद में दिखाऊंगा किस फुटिंग पे, लेकिन ये 20 लाख हो गया। Debt owned to secured creditor, secured creditor का पैसा जो किसी प्लांट मशीनरी पे क्रिएटेड था, उनके अगर मान लीजिए बनते हैं 30 लाख। अब देखिए, wages and any unpaid dues owned employee other than for period of 12 month preceding the liquidation commencement. किनके? ये है वर्कमैन ड्यूज और ये वेजेस ऑफ किनका? Unpaid owned to employee other than workman for the period of 12 month preceding the liquidation commencement date. 12 महीने पहले का उनका भी पैसा, इसको छोड़ करके मान लीजिए ये बनता है 10 लाख रुपया। Financial debt own to unsecured creditor, ये मान लीजिए बना आपका जो है वो 40 लाख। तो देखिए कितना हुआ, 50 यानी 1 करोड़। अगर मान लीजिए हमें सिर्फ 50 लाख रुपए रिकवर हुए तो पॉसिबल प्रोरेटा बेसिस पे बटेगा, इसका मतलब आधे आधे ही मिलेंगे। इसीलिए बोला गया कि ये एक फुटिंग पे आते हैं, ना किसी को पहले ना किसी को। अब मान लीजिए इनके सारे पैसे बट गए, <clears throat> पॉसिबल, हमारे पास सफिशिएंट एसेट था, हमने सारा बांट दिया, तब किनको देंगे? अब इनकी बारी आएगी। Following dues shall rank equally between among the following. अब इन सब की बारी आएगी, इन दोनों एक फुटिंग पे हैं। कौन कौन? एनी अमाउंट जो किनका है, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट का, या कोई भी और जो फंड वगैरह जहां आपको पैसे डालने थे वो पैसे, साथ ही साथ सिक्योर्ड क्रेडिटर के वो पैसे जो क्या रह गए थे following enforcement of security interest, secured creditors के वो पैसे अब दीजिए जो उनके बचे हुए रह गए। क्यों? क्योंकि देखिए यहां पे <clears throat> आपने सिक्योर्ड क्रेडिटर को तो दिया, लेकिन सिक्योर्ड क्रेडिटर को पूरा पैसा क्यों नहीं दिया? ऐसा इसीलिए क्योंकि पैसे ही पूरे नहीं बचे। आपने इन सबको भी तो दिया। कह रहे हैं कि अगर उसके बाद पैसे बचे तो उनका पहले यहां पे कर दीजिए, और उसके बाद भी बचे तो all remaining debt and dues, और जो जो आपके इधर उधर जो भी पैसे हैं, उसके बाद अगर कुछ बचे तो किसको दीजिए? प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर्स को, अगर है प्रेफरेंशियल शेयर होल्डर तो। उसके बाद भी बचे तो किसका पैसा जाएगा? अब जो बचा वो जाएगा इक्विटी शेयर होल्डर्स को। तो देखिए इक्विटी शेयर होल्डर किस फुटिंग पे आता है, तभी बोलते हैं कंपनी का मालिक, यानी कि सबसे लास्ट में अगर बचेगा तो इसे मिलेगा खाने को, वरना बिल्कुल नहीं मिलेगा। इस तरीके से आपका क्या होता है, डिस्ट्रीब्यूशन होता है।
यहां पे कह रहे हैं कि कोई भी कॉन्ट्रैक्चुअल अरेंजमेंट, किनके बीच में agreement, recipient above equal ranking if disturbing the order priority shall be disregarded by the liquidator. अगर कोई कहता है कि मुझे पहले दे दो, मुझे बाद में दे दो, आपने इस ऑर्डर को कहीं भी ब्रीच किया तो वो कभी भी अप्रोप्रिएट नहीं माना जाएगा और हम आपको डिसोल्यूशन होने, डिसॉल्व होने नहीं देंगे। वो एक वैलिड Liquidation नहीं होगा, लिक्विडेटर बिल्कुल अलाउ नहीं करेगा। यानी आप उनको फोर्स कर ही नहीं सकते कि पहले हमारे दो तो पहले क्या करो, हमारे दो। ऐसा होता अगर ये सेक्शन 53 नहीं होता तो, इसीलिए तो बनाया गया कि आपस में ना, हर कोई तो पहले ही चाहता है। आप देखिए ना, कहीं भीड़ में खड़े रहिए, <clears throat> metro में अगर इन करने का कभी भीड़ रहे, आप देखिएगा आपको गुस्सा कितना आएगा, किस बात पे? मेट्रो में इतनी लंबी लाइन है, इससे ज्यादा भीड़ किस बात से आएगा वो देखिए कि लोग बड़ी देर से लंबी लाइन लगाए हुए और आप आगे से जाना चाह रहे तो आपको आगे से जाने नहीं दे रहे हैं, हल्ला कर रहे हैं कि बड़ा आए शान पत्ती दिखलाने वाले आगे से जान रहे। आपको गुस्सा आएगा कि मुंह तोड़ दूं, एक चले ही जाएंगे तो क्या होगा। जरा सोचिए, उनमें से सब अगर सोचे कि मैं ही पहले चले जाऊं तो क्या होगा, आपको लगता है कोई एक भी जा पाएगा? सब उस एक्सरे मशीन के भीतर ही घुसे रहेंगे और टॉम एंड जेरी बने रहेंगे, कोई पकड़ पकड़ के खींचता रहेगा, निकालने के लिए इस तरह से फंसे रहेंगे। कहा गया कि वैसे यहाँ पे है, अगर ये प्रोविजन नहीं बना हुआ होता तो सब कहता कि मेरे पैसे पर, मेरे तो एक ही लाख है, मेरे ही दे दो ना, छोटा सा तो अमाउंट है, मेरा तो बस दस हजार है, दे दो, क्यों मुझे लटकाओगे। कहा गया इसीलिए ये ऑर्डर बनाया गया। The fee payable to the liquidator shall be deducted proportionately. कह रहे हैं कि लिक्विडेटर का जो पैसा दिया जा रहा है, मान लीजिए कि टोटल एक करोड़ हुआ, टोटल एक करोड़ हुआ, ध्यान से सुनिए, एसेट जो रिकवर हुआ, लेकिन <clears throat> दस करोड़ रुपए बांटने हैं, पॉसिबल? दस लाख इसमें से जो है वो लिक्विडेटर का कॉस्ट हुआ, बचा कितना? नाइन्टी लाख। अब कह रहे हैं ये दस लाख कौन बियर करे? कह रहा है कि सब बियर करें, जिन जिन लोगों में पैसे बंटने हैं वो तो वही लोग हैं ना, कितने? दस करोड़ वाले। कह रहे हैं कि इनमें प्रोपोर्शनेट बेसिस पे बंटता, सबको वन टेंथ मिलता, लेकिन अब ये जो वन टेंथ मिलेगा वो रियली वन टेंथ नहीं होगा और वन नाइन्थ मिलेगा, मतलब और कम मिलेगा। रीजन, क्योंकि पहले के दस लाख किसका दे देंगे, इसीलिए बोला गया कि सबसे प्रोपोर्शनेटली लिया जाएगा। आपको बीस लाख मिलने थे, आपको तीस लाख मिलने थे, आपके हिस्से में से भी कटेगा दस लाख रुपया किसको दिया जा रहा है, तो उनको जो दिया जा रहा है वो आपके में से भी कटेगा और आपके में से, ये नहीं कि दस दस लाख दोनों में से कटेगा, यानी उनके दस लाख देने के लिए हमें सारे लोगों में से प्रोपोर्शनेट बेसिस पे जितना ज्यादा आपको मिलना था उसी प्रोपोर्शन में आपसे क्या होगा, कटेगा। यानी कि एक करोड़ रिकवर हुआ तो माना जाएगा कि सिर्फ कितना रिकवर हुआ है, नब्बे लाख रिकवर हुआ है। और यही नब्बे लाख किसमें बटेंगे, उन लोगों में जिनको कितने देने थे, 10 करोड़ जो है वो देने थे। अब देखिए वाइंडिंग अप, यहां मैंने इसीलिए बस लिख दिया है ताकि आपको कहीं भी, और मैंने आपके बुक में दिया भी है, दिख रहा है, ये इसीलिए दे दिया है क्योंकि ये प्रोविजन था, ये प्रोविजन अभी सिर्फ 3-4 महीने हुए हटाया गया है। आपके एग्जाम में एप्लीकेबल है कि वो Liquidation ही पूछेगा, लेकिन आपको क्या रहे, थोड़ा सा पता रहे, इसलिए बस मैंने ये चीज यहाँ पे क्या किया हुआ है, दे दिया है। कौन सा प्रोसेस है ये, Liquidation का। और Liquidation का जो यहाँ प्रोसेस है, इसमें Liquidation और डिजोल्यूशन। डिजोल्यूशन आपका क्या है, फाइनल डेथ ऑफ कंपनी। याद रखिएगा, मैं बार बार कह रहा हूं, अगर कहीं पूछ दे तो मेरे पे लुटाना मत शुरू कीजिएगा, इसीलिए मैंने दिया है। और मैंने आपको बता दिया कैसे क्वेश्चन सेट किए जाते हैं। एक मैंने बोला सिलेबस से, एक स्टडी मैट से। स्टडी मैट से नहीं उड़ा है इस बार भी अभी तक, अगली बार जब वो छापेंगे तब ना उड़ाएंगे उसे, तो इसीलिए कहीं दे दे तो अलर्ट रहिएगा। वाइंडिंग अप डेथ में लाने का तरीका, जिसको हम Liquidation कहते हैं, और कंपनी के फाइनल डेथ को क्या कहते हैं, डिजोल्यूशन। डिजोल्यूशन के बाद कंपनी के ऊपर कोई केस फाइल नहीं हो सकता है, but at the time of liquidation winding up हो सकता है या नहीं हो सकता है। Difference between winding up and dissolution मैंने कंप्लीट जो है यहां पे सारे चीजों को दे दिया है। अब कह रहे हैं कि वाइंडिंग अप बाय एनसीएलटी, यही चीज जो है अब कैसे होता है आपका, देखिए क्या लिखा हुआ है, सेक्शन 271। अब देखिए मैंने क्या बोला, ये ये आपका जो है वो Company Laws से क्या किया गया है, हटा दिया गया है कि ये चीज आपका जो है वो एप्लीकेबल नहीं रहेगा, ये बल्कि कैसे होगा, Insolvency एंड बैंक्रप्सी कोड जैसे हमने पढ़ा है उस तरीके से होगा। और यहां पे क्या दिए हुए हैं, इसके प्रोसीजर दिए हुए हैं। तो ये प्रोसीजर आप पढ़ेंगे या नहीं पढ़ेंगे? हाँ, एक बार जरूर पढ़ के रखेंगे अपने दिमाग में। मैंने आपको बोला वाई विल टेक चांसेस, जब पढ़े ही हम इतने चीजों को तो एक चीज को पढ़ने में हमारा क्या जाता है, हम पढ़ के अपने दिमाग में जरूर रखेंगे, अगर कहीं बुरे वक्त में आया तो हम क्या करेंगे, आंसर करेंगे। कह रहे हैं कि procedure of winding up by NCLT, a petition along with a statement of affairs is to be made to the tribunal by any of the following person. कौन कौन? कंपनी कर सकता है, कोई कॉन्ट्रीब्यूटरी कर सकता है, रजिस्ट्रार कर सकता है, सेंट्रल गवर्नमेंट कर सकता है, या उनके बिहाफ पे कोई कर सकता है कि कंपनी को क्या करो, वाइंड अप कर दो, कंपनी को खत्म कर दो। जो भी पिटीशन फाइल किए जाएंगे, कहा गया shall be serve to ROC. Tribunal उसको किसके पास भेजेगा, आरओसी के पास, और उनका ओपिनियन लेगा कितने दिनों के भीतर, क्योंकि आरओसी के पास सारे फाइलिंग हो रहे हैं, तो उससे पूछेगा कि बताइए आपका इस चीज में क्या कंसर्न है, क्या कहना है।
The tribunal may pass any of the following order. कितने दिनों के भीतर? 90 डेज के भीतर। डिसमिस इट विथ और विदाउट कॉस्ट, कह सकते नहीं हम आपके पिटीशन को एक्सेप्ट, क्योंकि उधर से जवाब आया ना कि नहीं नहीं अभी इनके बहुत नॉन कॉम्प्लायंस हैं। मेक एन एंट्रीम ऑर्डर, चाहे तो इस बीच में कोई ऑर्डर दे सकते हैं। अपॉइंट करेंगे लिक्विडेटर को, क्या करने के लिए, और ये हमारा क्या कहलाता है, provisional liquidator. Make an order for winding up of company with और विदाउट कॉस्ट, यानी कि हो सकता है कि वो उस चीज के लिए कॉस्ट दे, अनाउंस भी करे या कॉस्ट अनाउंस ना करे। किसके लिए? जो Liquidation कर रहे हैं उनका कॉस्ट हो सकता है अभी तय कर दे कि इस पूरे प्रोसेस के दौरान जो लिक्विडेटर होंगे उनके इतने लाख रुपए होंगे, या हो सकता है बोला जाएगा कि ये बाद में तय होगा। अब the liquidator is required to submit to tribunal, क्या सबमिट करें? 60 दिनों के भीतर सबमिट करे। किस किस चीज को, कितने एसेट हैं, कितने, देखिए यही चीज तो अभी हमने देखा है, नहीं देखा, सेम प्रोसेस ही तो था, लेकिन किसके अकॉर्डिंग था? Insolvency एंड बैंक्रप्सी कोड। देखिए Company Laws के अकॉर्डिंग इस तरीके से वाइंडिंग अप होता था। वो जो है वो क्या देंगे, एसेट के बारे में बतलाएंगे, लायबिलिटी के बारे में बताएंगे, किन किन से कितने पैसे क्या करने हैं, हमें रिकवर करने हैं। कौन से लोग हैं ये जो किसी से 10 रुपए के बदले में कितने मिले थे, 8 रुपए, क्योंकि शेयर्स हमारे फुल्ली पेड नहीं थे तो एट रुपीज 2 रुपया बचा हुआ था। जितने जितने जगह से पैसे आने, कौन सिक्योर्ड क्रेडिटर है, कौन अनसिक्योर्ड क्रेडिटर है, वो सारा का सारा लिस्ट तैयार करके देंगे। कितने दिनों के भीतर? 60 डेज में देंगे। The liquidator is required to submit report following particulars. कह रहे हैं अब when the affair of company has been completely wound up, और जब आपने क्या किया, सारे के सारे एसेट एसरटेन किए और उसके बाद लायबिलिटी को क्या कर दिया, मिट कर दिया, तो आप उन चीजों का जो है वो सारा का सारा कच्चा चिट्ठा, वो ऑडिट और वो अकाउंट किसके पास दीजिए, फिर से ट्रिब्यूनल के पास दीजिए। क्या करने के लिए? डिजोल्यूशन के लिए। अगर उनको लगा कि सारी चीजें बिल्कुल सही तरीके से, तो आपको कौन सा ऑर्डर वो दे देंगे, डिजोल्यूशन का ऑर्डर दे देंगे। अब मुझे एक चीज बताइए, क्या ये और Liquidation सेम ही तो प्रोसेस था, लेकिन टाइम वगैरह का अंतर है, क्योंकि ये किसके अकॉर्डिंग है और वो किसके according, insolvency and bankruptcy code. आपको दोनों याद रखना है।